हेलो एवरीवन, मैं PRADEEP SIR। जैसा कि हम लोग subject basic mechanical and electrical engineering में हम लोग इलेक्ट्रिकल का पार्ट पढ़ रहे थे और इलेक्ट्रिकल का पार्ट का लास्ट चैप्टर है हमारा आज जो है हम लोग अट्ठारहवां चैप्टर तक पढ़ चुके हैं, उन्नीस लास्ट चैप्टर है इसका। इसके बाद हम लोग जो है मैकेनिकल का पार्ट पढ़ेंगे, है ना। तो लास्ट चैप्टर में हम लोग विभिन्न प्रकार के जो पावर प्लांट होते हैं उनके बारे में पढ़ना है हमको, है ना। तो उसको हम लोग देखेंगे। क्या है चैप्टर का नाम, उन्नीस अट्ठारह चैप्टर तक हम लोग पढ़ चुके थे, आज उन्नीसवां चैप्टर। तो और ये लास्ट चैप्टर है इलेक्ट्रिकल पार्ट का। इसके बाद करीब सात आठ चैप्टर या सात आठ या हैं जो चैप्टर हमारे मैकेनिकल में, उसको हम लोग पढ़ेंगे। तो आज का जो हमारा चैप्टर है विभिन्न प्रकार के power plant, various type of power plant. जो पावर प्लांट होते हैं, पावर प्लांट का मतलब यह है विद्युत उत्पादन केंद्र, जहाँ से विद्युत जनरेट होती है उसी को क्या कहते हैं, पावर प्लांट कहते हैं। तो उसके बारे में हमको पढ़ना है, जिसे हम लोग जनरेटिंग स्टेशन या उत्पादन स्टेशन कहते हैं, है ना। तो ये होता क्या है, जैसा कि हमने लिख रखा है, आप लोग देख सकते हैं। वह स्टेशन जिसकी सहायता से अधिक मात्रा में विद्युत का उत्पादन किया जाता है उसे क्या कहते हैं, स्टेशन या पावर प्लांट कहते हैं। यह निम्नलिखित तीन प्रकार के, कितने प्रकार के होते हैं, तीन प्रकार के होते हैं। अब सभी को हम लोग एक एक करके उसमें पढ़ेंगे। जैसे स्टीम पावर प्लांट है, है ना, इसी प्रकार हाइड्रो पावर प्लांट है, है ना, इसी प्रकार न्यूक्लियर पावर प्लांट है। ये तीनों हमको पढ़ना है। Steam power plant, hydro power plant और न्यूक्लियर पावर प्लांट के बारे में हमको पढ़ना है। जिसमें पहला हमारा है स्टीम पावर स्टेशन के ऊपर, मतलब स्टीम पावर प्लांट। पहला क्या हमारा टॉपिक है, steam power plant. Power plant तो समझ में आ गया क्या होता है, ऐसा स्टेशन जहाँ से विद्युत ऊर्जा का उत्पादन होता है उसी को क्या कहते हैं, पावर प्लांट कहते हैं, या उत्पादन केंद्र कहते हैं, या जनरेटिंग स्टेशन कहते हैं, सब एक ही के नाम, ठीक है। तो स्टीम पावर स्टेशन में क्या-क्या लगे होते हैं उपकरण, मतलब विद्युत उत्पादन हो रहा है तो कई चीज़ें उसमें लगी होंगी जिसकी सहायता से कई डिवाइस, कई इक्विपमेंट लगे होंगे जिसकी सहायता से विद्युत ऊर्जा उत्पन्न हो रही होगी। तो क्या-क्या लगे होते हैं उन्हीं के बारे में हमको पढ़ना है डिटेल्स में और जानकारी लेना है।
एक पावर प्लांट के बारे में आपसे जरूर एग्जाम में पूछेगा और पाँच नंबर का ये क्वेश्चन आता है, या तो आपसे न्यूक्लियर पावर प्लांट के बारे में, या तो हाइड्रो पावर प्लांट के बारे में, या फिर STEAM POWER PLANT के बारे में विस्तार पूर्वक कहेगा आपको समझाने के लिए। ठीक है, तो आइए देखते हैं STEAM POWER STATION के उपकरण। STEAM POWER STATION में जो पहला हमारा पार्ट रहता है, निम्नलिखित इसके पाँच पार्ट रहते हैं। कितने पार्ट रहते हैं? पाँच पार्ट। पहला पार्ट रहता है स्टीम उत्पादन उपकरण, मतलब जहाँ से भाप उत्पादित किया जाता है। भाप को उत्पन्न करने में, स्टीम को उत्पन्न करने में क्या-क्या उपकरण लगे रहते हैं, इसके अंतर्गत हम लोग क्या करेंगे, जानेंगे। दूसरा जो STEAM POWER STATION का जो पार्ट होता है, दूसरा होता है कंडेंसर अर्थात संघनित्र, जिसकी सहायता से ठंडा वंडा किया जाता है। अभी हम लोग इसको विस्तार पूर्वक पढ़ेंगे। और तीसरा प्राइम मूवर। प्राइम मूवर मतलब वह डिवाइस जो प्राइम मतलब होता है पहले, है ना, पहले किसी इंस्ट्रूमेंट को, किसी डिवाइस को घुमा दे। मूवर मतलब घुमाने वाला, घुमा दे। तो उसके बारे में विस्तार पूर्वक पढ़ेंगे। और इसी में चौथा है वाटर ट्रीटमेंट प्लांट, मतलब जल उपचार संयंत्र। और पांचवा है विद्युत उपकरण, मतलब क्या-क्या विद्युत उपकरण लगे रहते हैं, इन सब के बारे में विस्तार पूर्वक पढ़ेंगे। तो पहला जैसा कि हमारा है स्टीम उत्पादन उपकरण, स्टीम जनरेटेड प्लांट। यह STEAM POWER STATION का महत्वपूर्ण अंग होता है। यह जो स्टीम उत्पादन उपकरण होता है, यह क्या होता है, बहुत ही महत्वपूर्ण अंग होता है, जिसकी सहायता से स्टीम अर्थात भाप उत्पन्न होगा। उसी के सहायता से ही हम लोग क्या करेंगे, एक टरबाइन लगी रहती है, टरबाइन को चलाएँगे तब अल्टरनेटर जो हमारा जनरेटर होता है उसकी सहायता से विद्युत उत्पन्न किया जाता है। बात समझ में आ रही है? तो जो स्टीम इसमें जो है स्टीम की सहायता से हम लोग जानते हैं ऊर्जा संरक्षण के नियमानुसार न तो ऊर्जा उत्पन्न होती है न तो समाप्त होती है, एक रूप से दूसरे रूप में परिवर्तित होती है। तो उसी स्टीम को, उसी स्टीम की सहायता से हम लोग मैकेनिकल एनर्जी उत्पन्न करवाएँगे और जिसकी सहायता से अल्टरनेटर को चलाएँगे, घुमाएँगे और वह विद्युत ऊर्जा उत्पन्न करेगी। फैराडे के नियमानुसार फ्लक्स कट होगा, फ्लक्स कट होगा। हमने फैराडे का नियम आपको बताया है, E equal to minus N delta phi upon delta T. समय के साथ जैसे परिवर्तन होगा फ्लक्स कट होगा, जिसके कारण विद्युत ऊर्जा क्या होगी, उत्पन्न होगी। तो इसमें स्टीम उत्पादन उपकरण में जो पहला हमारा पार्ट होता है बॉयलर। स्टीम उत्पन्न करने के लिए हमको क्या चाहिए, बॉयलर चाहिए कि नहीं, बॉयलर चाहिए। तो बॉयलर क्या होता है, बॉयलर एक प्रकार का बर्तन होता है, बंद बर्तन होता है, क्लोज्ड सर्कल का बर्तन होता है, जिसमें हम लोग कोयले को क्या करते हैं, कोयले को जलाते हैं और जलाकर क्या करते हैं, उष्मा उत्पन्न करते हैं, है ना। यह निम्नलिखित दो प्रकार के होते हैं, जल नली बॉयलर या अग्नि नली बॉयलर। ठीक है, अब बात आती है, बॉयलर हो गया हमारा, और ये देखेंगे आप जो है जो STEAM POWER PLANT होता है उसका ब्लॉक डायग्राम यहाँ पे दिखाया गया है। STEAM POWER PLANT का स्केच आपको दिखाया गया है। जो पार्ट हम लोग पढ़ रहे हैं अलग-अलग, वो चीज़ें आपको यहाँ पे मिलेगी। जैसे आप देख सकते हैं अल्टरनेटर, जो मैं बार-बार कह रहा हूँ, जनरेटर जिसे कहते हैं, जो विद्युत ऊर्जा उत्पन्न करता है, आप देख सकते हैं यहाँ पे, यहाँ पे लगा हुआ है, ठीक है। इसी के द्वारा देखो विद्युत ऊर्जा उत्पन्न होके इस तरफ जा रही है, ठीक है। इसमें टरबाइन जो मैं नाम ले रहा था, देखिए टरबाइन यही है, स्टीम के द्वारा देखिए यहाँ से स्टीम आएगा और इसको घुमाएगा, तो जिसके कारण अल्टरनेटर नाचेगा तो विद्युत ऊर्जा उत्पन्न होगी। इसी प्रकार आप देखेंगे कोयला स्टोरेज यहाँ पे है, कोल हैंडलिंग प्लांट यहाँ पे है, बॉयलर देखिए यहाँ पे, जिसके बारे में हम लोग पढ़े अभी, बॉयलर ये है, ठीक है। एयर प्री हीटर के बारे में पढ़ेंगे, हॉट एयर की भी आवश्यकता होती है, है ना। यह सब स्टेशन है जिसके द्वारा विद्युत ऊर्जा जब उत्पन्न होगी तो यहाँ से जाएगी, और इसमें ट्रांसफार्मर लगा रहता है। ट्रांसफार्मर आप लोग जानते हैं वोल्टेज को बढ़ाने घटाने के लिए लगा होता है, ठीक है। इस प्रकार से ये। और फ्लू गैसेस अभी हम लोग देखेंगे क्या होता है। सुपर हीटर जो होता है वह जो है कि बहुत ज़्यादा ताप को बढ़ाता है जल के, है ना। इकोनोमाइजर क्या होता है अभी हम लोग पढ़ेंगे, है ना। ये पूरा जो है STEAM POWER PLANT का डायग्राम है। इसमें कंडेंसर भी लगा होता है। अरे कोई चीज़ बहुत ज़्यादा गर्म हो रही है तो उसको ठंडा करने की भी तो आवश्यकता होगी, तो कंडेंसर भी लगा रहता है। कूलिंग वाटर रहता है, वाटर को पंप के द्वारा इसमें जो है हम लोग सर्कुलेट कराते रहते हैं चारों तरफ। क्या करते हैं, ये पंप लगा है ना, उसकी सहायता से उसके बाह्य परतों पर, नलियों के बाह्य परतों पर हम लोग फ्लो करवाते रहें, जिसके कारण ठंडक उत्पन्न होती रहती है। ये देखिए एक साइकिल बन गया है। और यह जान लीजिए ये जो STEAM POWER PLANT होता है यह रैंकिन साइकिल मेथड पर काम करता है। रैंकिन साइकिल मेथड का मतलब है एक तरफ से कोई चीज़ जाना और दूसरी तरफ से निकल के आना, फिर उसी को पुनः उपयोग कर लेना। इस सिस्टम को रैंकिन साइकिल मेथड कहते हैं। और उसी प्रकार देखिए आप यहाँ पे ये जो वाटर ट्रीटमेंट है प्लांट, अभी एक टॉपिक था ना पांचों में, एक वाटर ट्रीटमेंट था, तो वो यहीं पे है, ये पार्ट है हमारा वाटर ट्रीटमेंट का पूरा प्लांट, ठीक है। इसमें पंप लगा रहता है, है ना, और इस पंप की सहायता से यहाँ पे लगा हुआ है जो है पानी को एक बार ऊपर चढ़ाया जाता है, फिर आखिर अंत में फिर ले आएँगे और फिर इस रिवर में से उठाएँगे, फिर ले जाएँगे, और ये बार-बार सर्कुलेट करता रहेगा पानी उसी साइकिल में, और क्या होगा, कूलिंग प्रोवाइड करता रहेगा। बात समझ में आ रही है? तो ये है हमारा सब स्टेशन का पूरा स्कीमेटिक डायग्राम या ब्लॉक डायग्राम आप कह सकते हो। अगर कोयला जल रहा है तो उसमें भाई धुआं वुआं निकलेगा ही, तो उसके लिए देखिए आप चिमनी यहाँ पे लगा हुआ है।
चिमनी को ऊपर ही लगाना चाहिए क्योंकि उसके धुएँ क्या होते हैं, बहुत ही हैजार्ड होते हैं, खतरनाक होते हैं, ठीक है। और पावर सप्लाई अगर जनरेट हो जाएगा तो ये बस बार हमारा लगा हुआ है जिसकी सहायता से हम लोग घरों में विद्युत को सप्लाई करेंगे, ठीक है। ये पूरा डायग्राम था। आइए आगे हम लोग पढ़ते हैं इसके पार्ट जो जो होते हैं उसी के बारे में हम लोग पढ़ेंगे, ठीक है। तो इसी क्रम में अगर हम लोग आगे बढ़ते हैं तो अगला हमारा जो टॉपिक है वो बॉयलर भट्टी है। क्या है? बॉयलर भट्टी, बॉयलर फर्नेस, है ना। अभी बॉयलर के बारे में हम पढ़े तो उसी में बॉयलर फर्नेस होता है जिसमें जो है कोयले को या जिसको जल को क्या किया जाता है, गर्म किया जाता है, जिसकी सहायता से क्या होता है, स्टीम उत्पन्न होती है। बॉयलर भट्टी एक प्रकार का कक्ष होता है जिसमें ईंधन को जलाकर, जो भी ईंधन है, कोयला है, जो भी है, उसको ईंधन को क्या करेंगे, अधिक मात्रा में जलाएँगे और स्टीम उत्पन्न करेंगे। इसकी जो दीवारें बनाई जाती हैं, अंदर की जो दीवारें बनाई जाती हैं, एक स्पेशल मटेरियल की बनाई जाती हैं जो कि उष्मा को रिफ्लेक्ट करती है, अवशोषित नहीं करती। अवशोषित कर लेगी तब तो उष्मा कम हो जाएगी, और जबकि हमको चाहिए क्या, उष्मा की मात्रा अधिक चाहिए। तो बॉयलर भट्टी की सहायता से अधिक से अधिक उष्मा उत्पन्न किया जाता है, जिसके कारण जो है पावर प्लांट जो होगा हमारा स्टेशन जो होगा उसकी इफिशियंसी क्या होगी, बढ़ेगी। अब इसी में एक अगला है सुपर हीटर, है ना। सुपर हीटर, सुपर हीटर क्या होता है? अतितापक, मतलब बहुत अधिक ताप को बढ़ाने वाले को क्या कहेंगे, अतितापक या सुपर हीटर। यह क्या करता है भाई, यह जो होती है जिसकी सहायता से जल के ताप को बॉइलिंग पॉइंट से भी ऊपर, बॉइलिंग पॉइंट से भी ऊपर अतितप्त किया जाता है, जिसके कारण ओवरऑल एफिशिएंसी सब स्टेशन की क्या होगी, बढ़ जाएगी। अतितप्त होगी तो उसमें अधिक उत्पन्न होगा, जिसके कारण अधिक तेज से हमारा टरबाइन नाचेगा, अल्टरनेटर नाचेगा, तो ज़्यादा से ज़्यादा विद्युत ऊर्जा उत्पन्न होगी। यह जो होता है, यह जो अतितापक का जो बना होता है दीवारें इसकी, यह क्रोमियम और मोलिब्डेनम के बने होते हैं। इससे क्या होता है, इससे यह उष्मा को अवशोषित नहीं करेंगे, उत्सर्जित मतलब आपको रिफंड कर देंगे, रिफ्लेक्ट कर देंगे, जिसकी सहायता से आपको अधिक उष्मा प्राप्त होगी, है ना। इसीलिए इसको इस मटेरियल का बनाया जाता है। इसी प्रकार इसमें एक इकोनोम इकोनोमाइजर लगा होता है। अब इकोनोमाइजर क्या होता है? इकोनोमाइजर एक ऐसी युक्ति होती है जो संभरण जल, जो फीडिंग वाटर हम लोग फीड कर रहे हैं पंप की सहायता से, है ना, जो फीडिंग वाटर होती है उसको फ्लू गैसों द्वारा हम लोग उसमें गैस फ्लू करवाते हैं। गैस फ्लू करवा के गैसों की उष्मा से जल को गर्म कर देता है, है ना। जल को जब गर्म करेगा तो ये जो जल होते हैं, ये जो है, जो हमारा पावर प्लांट होता है उसकी इफिशियंसी को बढ़ाने का काम करते हैं। जो ठंडा करने वाला जल होता है वो तो बाह्य सतह से फ्लो होता है, बाहर बाहर से फ्लो होता रहता है। यह जो जल होता है इकोनोमाइजर के द्वारा, यह अंदर से फ्लो होता है और जिसकी सहायता से क्या होता है, हमारी जो सब स्टेशन होती है या स्टेशन होती है उसकी जो दक्षता होती है वो क्या होती है, बढ़ जाती है, है ना। इकोनोमाइजर की सहायता से फ्लू गैसों के द्वारा जो वाटर फीडिंग होती है उसको क्या किया जाता है, थोड़ा गर्म किया जाता है, हॉट किया जाता है, ठीक है। आगे आगे इसमें एयर प्री हीटर लगा रहता है। अब एयर प्री हीटर क्या है भाई? एयर प्री हीटर या वायु पुरतापक, अतितापक तथा इकोनोमाइजर की सहायता से आमतौर पर पूर्ण रूप से फ्लू गैस से उष्मा को नहीं निकाल पाती, अतः वायु पुरतापक की आवश्यकता होती है। मतलब जो उष्मा फ्लू गैस से प्रोवाइड होती है उसको पूर्ण रूप से नहीं निकाल पाती है, किससे, जल से। तो उसको निकालने के लिए वायु पुरोतापक की आवश्यकता पड़ती है। वायु पुरोतापक का मुख्य कार्य फ्लू गैस में जो गैस रहती है उसमें बची हुई उष्मा को ग्रहण कर लेना है। कोयले ग्रहण करके कोयलों को जलाने में क्या करती है, सहायता प्रदान करती है। अधिक से अधिक ताप मेंटेन करेगा तो कोयला क्या होगा, आसानी से जलेगा। और आसानी से जब कोयला जलेगा तो अधिक से अधिक स्टीम क्या होगी, उत्पन्न होगी, जिसके कारण सब स्टेशन का क्या होगा, एफिशिएंसी बढ़ जाएगी। देखिए ये पूरा पूरा थ्योरेटिकल पार्ट है, ये पावर प्लांट के बारे में आपको बताया गया है, तो इसमें आपको ध्यानपूर्वक पढ़ना पड़ेगा, कौन क्या होता है ये बस जानना है आपको। और हमने जैसा कि बहुत मेहनत से लिख रखा है, लिख लिख के पूरा नोट्स की तरह तैयार किया है, तो आप लोग भी इस तरह से नोट्स अपना तैयार कर लें ताकि एग्जाम पीरियड में आसानी से और क्विक रिवीजन करके आप अच्छे से अच्छे नंबर गेन कर सकें। ठीक है, आइए इसी क्रम में आगे हम लोग पढ़ते हैं। पहले पार्ट का हम लोग पहला जो है पढ़ लिए, अब इसी में दूसरा पार्ट होता है कंडेंसर। दूसरा क्या होता है, कंडेंसर, या फिर इसी को संघनित्र कहते हैं। तो संघनित्र क्यों लगा होता है? संघनित्र एक ऐसी युक्ति है जो भाप टरबाइन से निष्कासित भाप को संघनित्र करती है, अर्थात ठंडा करती है।
भाप को क्या करती है, ठंडा कर देगी, फिर वह भाप पानी में बदल जाएगा, फिर उसको हम लोग बॉयल करें, मतलब अपना सर्कुलेट करके ठंडा के लिए भी यूज कर सकते हैं। इसी प्रकार प्राइम मूवर उसमें एक लगा होता है। अब प्राइम मूवर क्या होता है, पूर्व चालक। प्राइम मूवर जो होता है टरबाइन की सहायता से अल्टरनेटर को घुमाने का कार्य करता है। विदाउट अल्टरनेटर को घुमाए फ्लक्स तो कट नहीं होगा। और जब हमने आपको डायनेमिकली इंड्यूस्ड ईएमएफ में ये चीज़ बताया होगा, फैराडे के नियमानुसार ये काम करता है। जब प्राइम मूवर की सहायता से उसको घुमाएँगे अल्टरनेटर को तो क्या होगा, समय के साथ फ्लक्स कट होगा, और जब फ्लक्स कट होगा तो ईएमएफ क्या होगा, उत्पन्न होगा। ठीक है, तो प्राइम मूवर जो होता है अल्टरनेटर को पहले ही चलाने से पहले ही क्या करता है, घुमाने का कार्य करता है, जिसके कारण फ्लक्स कट होगा और ईएमएफ उत्पन्न होगा। अब बात आती है जल उपचार संयंत्र। इसमें क्या लगा रहता है, जल उपचार संयंत्र। जल उपचार संयंत्र भी लगा होता है, चौथा पॉइंट। तो ये क्या होता है, बॉयलरों की, बॉयलरों की अधिक आयु तथा अच्छी दक्षता के लिए स्वच्छ और हल्के पानी की आवश्यकता। अरे भाई, कोई चीज़ बहुत ज़्यादा गर्म हो रही है तो उसको ठंडक भी तो करना आवश्यक है, नहीं तो बहुत ज़्यादा तप्त होके खराब हो जाएगी, है ना। तो बॉयलर बहुत अधिक तप्त होता है, बहुत ज़्यादा टेम्परेचर सहन करता है, इसलिए हम लोग उसको क्या करेंगे, ऊपर से थोड़ा ठंडा करने की भी कोशिश करेंगे, है ना। तो इसीलिए जो है जल उपचार संयंत्र लगे होते हैं। ठीक है, तो इससे अगर उसको समय के साथ थोड़ा ठंडा वंडा कर देंगे तो उसकी दक्षता क्या होगी, बहुत बढ़ जाएगी, जिसके कारण वह आसानी से लंबे समय तक कार्य कर सकता है। बात समझ में आ रही है? तो इस प्रकार से आप लोग इसको जल उपचार संयंत्र को पढ़ सकते हैं या जान सकते हैं, देख सकते हैं। ठीक है, अब बात आती है कि विद्युत उपकरण, इसमें और क्या पार्ट लगा रहता है, विद्युत उपकरण भी लगे होते हैं, विद्युत से संबंधित डिवाइस भी लगी होती हैं। तो ये क्या होती हैं, एक आधुनिक पावर स्टेशन के लिए निम्नलिखित कितने विद्युत उपकरण, तीन प्रकार के विद्युत उपकरण लगे होते हैं। तीन प्रकार की इसमें क्या होती है, विद्युत उपकरण लगी रहती है विद्युत ऊर्जा उत्पन्न करवाने के लिए। क्या होता है, अल्टरनेटर होता है। जैसा कि आप पावर जो प्लांट आपको स्कीमेटिक उसका डायग्राम हमने आपको दिखाया, उसमें देखे नहीं आप, अल्टरनेटर लगा था।
अल्टरनेटर की ही सहायता से विद्युत ऊर्जा क्या होती है, उत्पन्न होती है। और एक ट्रांसफार्मर भी लगा रहता है। ये स्विच गियर जो होता है, स्विच गियर के अंतर्गत कई चीज़ें आती हैं, जैसे उसमें सर्किट ब्रेकर लगा होगा, रिले लगा होगा, ये जो मतलब कुल मिला के उसको कंट्रोलिंग करने का काम करती हैं विद्युत सप्लाई को, वह पार्ट जो होता है वो स्विच गियर के अंतर्गत आता है। तो STEAM POWER PLANT में आपको इतना जानकारी लेना है, STEAM POWER PLANT में आपको इतना जानना है, जो कि हमने आपको एक तरफ से एक तरफ तक बताया। आपसे अगर पाँच नंबर का क्वेश्चन पूछेगा तो आपको इतना बताना होगा, है ना। ये आपका, जैसा कि हमने आपको पहले भी बता दिया, अब भी बता दे रहा हूँ, ये आपका टरबाइन है, है ना, और ये अल्टरनेटर है। ट्रांसफार्मर की जो बात हो रही थी ये है, और इसी की सहायता से आप लोग बिजली उत्पन्न करते हैं, है ना, पावर प्लांट में। तो ये जो है हमारा आज का जो टॉपिक था, पावर प्लांट विभिन्न प्रकार के और बेसिक मैकेनिकल एंड इलेक्ट्रिकल का लास्ट चैप्टर का, और आप लोग इसको ध्यानपूर्वक पढ़ लीजिए। Thank you, धन्यवाद।